Hi friends, welcome to GRS technical. लेकर मैं आ गया हूं अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय नवरत्न Current Affairs. आज का पहला प्रश्न है, वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे का थीम क्या है? तो measurement for global for trade. दूसरा प्रश्न है, सौर बाढ़ खेत संरक्षण कार्यक्रम किस राज्य ने शुरू किया है? तो ये तमिलनाडु ने शुरू किया है। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। वर्तमान में राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित, मुख्यमंत्री हैं के पलानी स्वामी। अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, तीन नंबर, 400 मीटर लंबी चंबा सुरंग का उद्घाटन किसने किया? तो किसने किया है? नितिन गडकरी ने किया है। अब इससे कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी ले लें। ये उत्तराखंड चार धाम परियोजना में से एक है और ये उत्तराखंड के चंबा शहर में इसका विधिवत उद्घाटन किया गया है पथ निर्माण एवं उड्डयन मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा। ये केंद्र सरकार के बहुत ही पावरफुल मंत्री हैं। चार नंबर प्रश्न, कैचअप नामक कॉलिंग ऐप बहुत इंपॉर्टेंट है। कैचअप नामक कॉलिंग ऐप किसने लॉन्च किया है? फेसबुक ने लॉन्च किया है। क्यों किया है? इसमें एक साथ आठ लोग ग्रुप कॉलिंग कर सकते हैं। ये किसका आ, किया गया है? तो एक जूम ऐप होगा, बहुत ही पॉपुलर हो चुका था। एक साथ तकरीबन सौ के आसपास लोग उस पर वीडियो कॉल कर सकते हैं, पचास तो अमूमन कर सकते हैं। उसी को ध्यान में रखते हुए आठ लोग का ग्रुप एक साथ कॉलिंग करेगा, ऐसा एक फीचर फेसबुक ने लॉन्च किया है। पाँच नंबर प्रश्न है, हुनर हाट। ध्यान दीजिएगा, जो मेन वर्ड है उसको पकड़िए। हुनर हाट कार्यक्रम किस मंत्रालय ने आयोजन किया है? तो अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने। अच्छा, इसका थीम क्या है? थीम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो लोकल से ग्लोबल, याद कर लीजिए, लोकल लोकल से ग्लोबल, ग्लोबल यहाँ लिख देते हैं, ग्लोबल। क्या अगला प्रश्न है छः नंबर, नाइजर में भारत के अगले राजदूत कौन बने हैं? तो पी के नायर जो हैं वो नाइजर में भारत के अगले राजदूत बने हैं।
नाइजर पड़ता कहाँ है? तो ये पश्चिमी अफ्रीका में पड़ता है। 1960 ईस्वी में फ्रांस से अलग होकर नाइजर देश का गठन हुआ। नाइजर नाम वहाँ पे बहने वाली एक नाइजर नदी के नाम पर रखा गया। तो वो नाइजर में भारत के अगले राजदूत कौन बने हैं? पी के नायर। अगला प्रश्न है, सनराइज फूड्स लिमिटेड के 100% अधिग्रहण किस कंपनी ने करने की घोषणा की है? तो ये आईटीसी ने करने की घोषणा की है। इंडियन टोबैको कंपनी हेडक्वार्टर कहाँ है? कोलकाता में है, कोलकाता में है। ठीक है। आठवां, आठ नंबर प्रश्न, यूएन जेंडर अवार्ड किसे मिला? तो सुमन गौनी को मिला। ये पहली भारतीय शांति रक्षक हैं मेजर गौनी। यूएन मिशन के तहत दक्षिण सूडान में तैनात हैं। आज का नवरत्न का आखिरी प्रश्न, फ्रेश स्पेलिंग पे गौर करिएगा, F R E S H नहीं है, एफ आर एस एच है। ये एक ब्रांड है और इसका एस्टेब्लिशमेंट किए हैं महान सुपरस्टार सलमान खान। कार्य क्या है इसका? खुद का ग्रूमिंग और पर्सनल केयर ब्रांड इन्होंने लॉन्च करा है। नाम सलमान खान, जानते तो सब कोई होंगे। हम्म। लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। साथ ही साथ इसको ज़रूरतमंदों तक पहुंचाएं, सब्सक्राइब जरूर करें। हंसते मुस्कुराते रहिए। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।